रुपा बाजवादा नावल साडी शौप दा बार्वांट रीना कपूर दी शादी नुवम्रिस सर्च सदाई कैसी शानदार शादी वजों चेते कीता जाया करेगा जिते चाडी के समधाता मिठाई वरताया गया सी एस बारे शेर चेनी चर्चा सी के रामचांद नुवी बहुत उत्सुपता हो रही सी जोदो पैसे लेंड ली महाजन खुद कपूर हाउस गया तो उनुवी शादी ली सद्दे दा कार्ड दे दिता गया महाजन वापस आया ते उन्हें शाम ते राजेश नुवे कार्ड दिखाया कपूर परवार दी शादी दा सद्दै उन्हें जोदो इंगाल कईता ओधी अवास्च आई खुशी ते मान दी पावना साफ दिखाई दन्दी सी शाम तेरा जेश सचमुची परवावत होए ते बहुत ही मेंगे दिखाई दन्दे कार्ड नुँ कुमा अफरा के देख रहे साँ फिर महाजन दी सैम्ती नाल उना होरानु भी कार्ड दिखाया गोकल कैन लगा सोचो था सही एक एक कार्ड दा किना मुल होएगा ये ता बड़ा चमकील है वदेशी रिसाले आदे कागस वरगा इस साचमुची एसे तरांदा सी जदो रामचांद ने कार्ड अपने हत्थांच लेया तो वी बहुत परवावत होया ये सिर्फ मेंगा दिखाई नी सी दन्दा सोगो खूब सूरत भी सी एक आड मोटे मजबूत सिल्वर पेपर दा बनेया सी ये दे बारले पासे नीले रांगच बड़ा वड़ा ते शानदार ओम उक्रया होया सी अंदर अंग्रेजी चक्खर चापे होय सन जेस्ट लोकानवी सद्दा दिता गया सी के इस पवित्तर मौके ते हाजर हों उन्हें महाजर नों पोचे आमरे सर दे सारे बड़े लोकों थे होंगी तुस्वित जाओंगे बाउजी महाजर ने अपना सेरो दासी नल हलाया मैं नहीं जा सकांगा मेरे पती जेदी भी उसे दिनी शादी है उस दिन बड़ा शुब लगन होएगा क्योंके उस दिन बहुत सारे परवाराँ शादीया हो रही है मैं कपूर हाउस नहीं जा सकांगा तेनू पता है मेरे पती जेदे पिता यानी के मेरे प्राधी मौत हो चुकी है यसली मैंनों ओथे जाना ही पहना है सारे आने सेरह लाया थी हम दर्दी दा पाग जेरियां तेले अंदा हरी ने चुस्ती नल जवाब देता तुसी ता संतावर गेओ भाउजी खुशी नाडो फरजानू पैल देन देओ महाजन खुश हो गया ते फिर पोड़ियां उतर गे हरी ने हलके जेक उकल दे कूणी मारी ते सारे जणे हस पै रीना कुपूर दी शादी वड़े देन रामचंद सारी स्वेर एस भारे सोचदा रहा महाजन ने अपने पती जेदी शादी ले चुट्टी लई होई सी हरी कैन लगा हो तो अपने मोटे मूझ पोकॉड़े ते समोसे ते मठ्याग्यां तो न रहा हुएगा जाद के असी एस मकबरे वर्गी दुकान चे खाली पेट बैठे काम कार रहे हैं क्योंके महाजन दी गैर हाजरी दा लाब उठांदे होई हो सारा समा कागस देले फाफे चो कड़ कड़ के अलूटी कियां खांदा रहा ते उस दिनों ने कोई काम ने कीता एसलिए किसे ने व्योदी गाल वालते आन नहीं देता पर गोकल ने उन्हों दस्या के गाल बड़ी महत्ता पूरण है कि जे तुसी दस्तकार हो तो अपने काम दे संदान दा अपने काम वड़े थान दा सतकार करो उस किया कि जिस दुकान तो रुटी कमारे है उन्हों मकबरा कैना हरी ले बड़ा मंदपागा हो सकत है एस ते हरी ने बड़ी ती में वास्ट दुकान दे खिलाफ ते महाजन दे खिलाफ ही नहीं सगो उस खोन चूसन वाले पीम से अन सेठ दे खिलाफ भी कुछ गल्लां के गया ते फिर गर्मा गर्मोंग फली करी दनली बार चला गया गोकल ने हरी दे खिलाफ बोलना शुरू कर देता पर रेना गल्ला पेछे गुसा नहीं सी सगोधी आदत काम कार रही सी रामचंद अजेवी कपूर हाउस छोन वाले शादी बारे सोच रहा सी उन्हें सुने आई नहीं सी के गोकल की कह रहा सी शाम नू रामचंद किसम दी किसम चमक पई सी गोकल सारा देने सेर्दर दी शिकायत करता रहा सी ते शाम तक उन्हों बुखार भी मैसूसों लग पया रामचंद अना साड़ियां दीयां तेयां ला रहा सी जड़ियां छोटे बॉडर वाली साड़ी दी पाल करन वाली एक गाक ने खला रहा हुए आसी तक गोकल ने उन्हों पुखे रामचंद मेरे लिए कुछ कर सकते हैं गोकल दे चेरे ते आये हुए बिमारी दे पर बावानों देख दे चिंतत होके रामचंद ने पुखे की गोकल भीया तू अज मेरा साइकल अपने कार ले जा सकेंगा ते कल स्वेरे लेवी आएंगा मे कि हो सकता है सिर्दर्दोस मूरक हरी ते ओदे बंदर बुलां करके हुए रामचंद मुस्कराया उजानदा सी हरी बारे इस तरह निया गलां करन दे बावजूद गोकल नो बहुत प्यार कर दे गोकल ने अपने हथां दिया उंगला नाल अपनिया पुड़ पुड़िया मल गया ते क्या मैंनू लगदा है कि मैं रिक्षा लेके कार चला जावां तैनू तो कोई फर्क नहीं पेंदा मैं साइकल ले जावांगा गोकल बहिया तुसी किसे गल्दी चिंता ना करो हरी ने इस तरह क्या जमें अपने दोस्त ली बहुत वड़ी कुर्बानी करन जा रहा ह गोकल कैन लगा बिल्कुल नहीं मैंनू कालनू अपना साइकल साबत सबूता चाईद है रामचान तू ले जाएंगा रामचान तुरं त्यार हो गया छेती मगरों गोकल हिल दे होई रिक्षेट बैठके दर्दनाल कुर्लोंदा होया रवाना हो गया हरी निराश होके बे मत प्रदने ताफलू दावी दित्ता जांदा सी जदो रामचान तू रामचान तू बार आया ते गोकल दे साइकल दे चमक दे हैंडलनू हाथ लाया उन्हों चेता आया कि उन्हों कपूर हाउस वल चाती मार के जाना चाहिद है बस रता कू चाती उ यस लालच नू रोक अपणियां दुकाना दे लोहे दे शटर बंध कार रहे सन करानू जा रहे सन रामचान नूए शाम समोहत कार रहे सी असमान हालेवी पूरी तरां कालाने सी होया दिन दी हलकी जी सुनेरी रंगत हालेवी असमान चे लटक दी दिखाई दे रहे सी गलियानियां रोश्नियां चमक रहे सन। क्रेलू और तां ते दिर्म्यानी उमर दे मर्द इना रेडियां ते सौधे बाजी कार रहे सन। क्योंकि जान दे सन। कि ऐस वेले सस्ता सौधा मिलन दी आसुन दी है। दोदी गेंदे ते फुल्लांदे नाल नाल हरे पत्ते अन दिखता ग्यानल इस्तरां बनने सी कि गेट दाल लोहे दाटांचा पूरी तरा लुक गया सी। सब्तो वद खुशबू गेंदे आरे सी ते इस नाल उदी याद ताजा हो गई। ते शिवाले च वढ़ियां वढ़ियां टलियां दे खड़कन दी अवाज सुनाई देते। कुछ समेली उते खड़ा अपने सुपनेच ग्वाच्चा रेया। उदा मन खुशी नल पर पूर हो गया फिर वग्यवद गया। आले द्वाले दी हरेक कंद हरेक द्रख्त हरेक चाड़ी ते रोश्नियां लगियां सी। वारी वारी जग बुझ रियां ते चमक रियां सन। पल पर ले उने सोचया के यही हकीकत सी। जदके शेर दे अंदर ला गंदा साक उटमाएं लाका उदे बिमार मन दी कलपे तो पज मातर सी। जदो हलकी हलकी हवाद रखता नियां टैनियां नुहलाओं दी ता उना ते लगियां हुई यां निकियां निकियां रोश्नियां भी हलका हलका हिल दीयां। इत्थो ताके सडक भी साफ कर दिती गई सी। रामचंद बिना किसी रुकावड दे कार तक पहुंच गया। मकान ते भी बढ़ियां शानदार रोष्णियां लगियां सन। सारे दर्वाजियां ते फुल्लां ते हार टंगे सन। मकान दे बारले पार्क वेच वड़े वड़े लाल ते चिटे रंग दे तंबू हलकी हवाच लहरा रहे सन। बड़े खुबसूरत कपड़े पाई लोक त तोर फिर रहे सन। ते कारते तंबू हाँ वचाले चक्कर गाड रहे सन। पावे हले समाने सी होया फिर वी लम्मियां ते खुबसूरत कारां सडक दे दोई पासियां के खड़नियां शुरू हुई गया सन। रामचंद रुख्या ते साइकल तो उतर आया। फिर ओई इस वळा सुरख्या गाड सी। रामचंद ने उस वाल रता को रोसनाल देख्या। जानदा सी। जी उन्हें चंगे कपड़े पाये हुंदे। देखनू अमीर लगदा तो उन्हों रुख्या नी सी जाना। ते उन्हें वेख्या के गाड दी बेल्ट चिक हा थी आर्वी टंग रिया सी आखरकारों ने दसे हैं मैं दसां रीना मेम साब जेडा गाड मगरों आके खड़ा हुया। उन्हें पहले नू किया। इन्हों रीना मेम साब को लाजा। उन्हा नू पोच्छो वर्नाओ बहुत गुस्से हो जाएगी। बिना इकवी शबद बुलेया रामचंद उस रख्या गाड ने मकान दे वड़े गेट दे लेयां दा। उन्हों बहुत पसीना ओन लगा हुनकी होएगा। रीना वड़े सारे शीशे दे सामने खड़ी अपने आपनों देख दी हुई संतुष्ट महसूस कर रही सी। उन्हों ये पता ही नी सी केमरे सर्दियां ब्य हाल करनी है। आखर करे से डर सद कई उन्हें दिल्ली तो एक ब्यूटीशन नू हवाई जहाजरा ही सद्या सी। ये पतली जी औरत सी जी दे वाल कटे सान। ये दिल्ली तो एक पंच तारा होटल नाल जुड़े होए ब्यूटी पारलर नू चलों दी सी। सारे उन्हों रिना ने गल अपनी पैन नू गई। जड़ी ओदे पिछे बिस्तरे ते बैठी सी। जीने पीले हरे रंग दा लेंगा पाया सी। जिड़ा जिनना महेंगा देस्दा सी हो तो असल चिके ते महेंगा सी। मैंनू डर सी कि अम्री सार दे लोग मेरी शकल बगार देंगे। ज रिना ने सेरह लाया हाँ, ये तो बड़े मूरखन, कोई स्टांडर ही नहीं। सत्मुची रिना होर ना लाडिया नालो वक्री दिखाई दे रही सी। उन्हें जड़ा लेंगा पाया सी। जिवक साड़ी हाउस दा नहीं सी। ये लेंगा बंबाई दे एक मुशूर फेशन अगे वरते सांते बड़े कमाल दा लेंगा त्यार किता सी। आम तोरते लाड़ी वलो पाये जांदे सोने दी था, उन्हें दस्त कारी दा बनेया होया, इको एक सोने दा हार पाया होया सी। ये बड़ा शानदार हार सी। ये इस टी हीरे ते पन्ने हुबसूरती नाल करे सां। दो दिन पहले एक राजस्थानी मेंदी वली नी उदे हत्थां ते बड़ा खुबसूरत मेंदी ता डिजाइन बड़ाया सी। ये ड़ा उधियां कूनियां तक पहुंच दा सी। उन्हे रीना दे नाजुक पैर ते गिट्टे वी इसी डिजाइन चरंगे सां। इस शांदार मेंदी दे डिजाइन फुला, मोरा, पतियां, पालकियां दे लावा। उना होर्वस्थानल बणे सां। जड़ी राजस्थानी ओरत ने खुद अपनी दादी तू सिखे सां। अज मेंदी बड़ी खुबसूरती नल चमक रही सी। डॉली ने रीना दे चे रे मेट मेकप लाई सी। उधियां खानू खास तौर ते उबारे आ गया सी। उधियां वाड़ानू दी तौन पिछे बड़े शांदार जूडेच बने आ गया सी। ते जूड़ा पलू लुपेटनली बिल्कुल सही अकार दा सी। हां, रीना संतोष्ट सी। उन्हें अपनी म ते हो रिष्टेदार औरतां वलो दितियां गयां हे डायतां दी परवार ना कर दी होई। अपनी शादी दे दिन दी त्यारी अपनी वक्रेटा अंगनाल कीती सी। दर्वाजे ते दस्तक होई। तीना दर्वाजे तक गयी उन्हें खोले आ नोकराणी बार खड़ी सी। उ आठ चौन्दी हन के मेम साब तो पुछ ले आ जाए। तीना ने अपना ते आनमुर शीशे वल कर दे जवाब देता। उन्हानु कोओ के हाल चू डिकन में हेठां आ रही है। इस तरह आम करके नई सी हुन्दा ते नोकराणी नो दा पता सी। पर उन्हें इक भी शबद ब इक दी बेस्ती कर रही है। आम तोर ते लाडियां कमरेच बैठियां शर्मांदियां रहन दियां। उन्हां दे आले द्वाले शिरारतां कर दियां कुडियां बैठियां हुन्दियां। उन्हां दे गैनियां ते कपड़यां नो अकसरी वडेरी उमर्दियां व आरतां बा चोंदी है कि सिर्फ ओधी पैन ते डॉली ओदे नाल रहन गिया उन्हें सारे नौकरां ते सुरख्या गाड़ा नुए किया कि जे किसे किसम दा कोई शक होवे ता ओधी मानूं तंग करन दी था खोद उसको ला जान क्योंकि ओधी मा मशूर महमाना दियां बीवियां दा खड़ा काम बरेया से उदे कान लाल हो रहे सानू बहुत बेश्ती मैसूस कर रहे से नौकरां अपने नौ चित रही सी ते बड़ी दिल्चस्पी नालो स्वल वेक रही सी वड़े सारे हौल्च चमेली दे फुलां दी सुगंध फैली हो इसी हां रीना को पूर्णे जद है पुछे तो चंगी तरह जान दी सी क्योंकि नी खूबसूरत लग दिये एक गाड जिने रामचन दी कुणी हाले भी सकती नल फड़ी हो इसी कहन लगा मेम साब इहे ठां बार खड़ा सी कहन दा के तुसी यनू सद्ध्य है मैं तो अड़ी साड़ी वाला रामचन ने तुरं जिस तरीके नल मुस्कुरा रही सी रामचन नो चंगा नी सी लग रहा पर अचंचे तो ने उनू हैरान कर दे हुए गाड़ा नो किया हाँ मैं अनू सद्ध्या सी एस ते दो में गाड रामचन नो थे खड़े छड़ गए चुप चपीते बार निकल गए रीना ने रामचन पोड़िया नो शहाना टंग नल खेंदा जार्या सी तन्वाद चल्ड़ाई